अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो हमारे ये जो चौथा मॉड्यूल है दोस्तों, इसकी अब हमारी बहुत ही इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशंस के ऊपर हम लोग बात कर रहे हैं, जो कि आपके जो personal finances हैं उसको मैनेज करने के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। तो इस वीडियो में मैं अब आपसे बात करूंगा फाइनेंशियल लिटरेसी की और फाइनेंशियल इंटेलिजेंस की। दोस्तों, फाइनेंशियल लिटरेसी का ताल्लुक होता है इंडिविजुअल से, यानी कि एक इंडिविजुअल के पास finance के हवाले से या फाइनेंशियल प्लानिंग के हवाले से, अपने डेट्स को कैसे मैनेज करना है उसके हवाले से, अपनी इन्वेस्टमेंट के हवाले से, टैक्स के हवाले से, रोज़मर्रा की ज़िंदगी के हवाले से, इतनी यानी कि उसकी जो फाइनेंशियल रिसोर्सेस हैं उसके हवाले से इतनी नॉलेज और स्किल्स उसके पास हों कि जो उसके डिसीजन है वो इफ़ेक्टिव डिसीजन हो। क्या मतलब हुआ? देखिए, मिसाल के तौर पे मैं आपसे कहूँ कि आप मुझे पाँच सौ रुपये दे दें और दस साल के बाद मैं आपको पाँच सौ पचास रुपये वापस करूँगा। अगर आपके पास फाइनेंशियल लिटरेसी नहीं है, आप सोचेंगे यार पाँच सौ रुपये की इतनी बड़ी वैल्यू तो है नहीं, दे देता हूँ और पचास रुपये ज़्यादा ही मिलेंगे ना यार दस साल के बाद, तो कोई बात नहीं है। आपने यहाँ क्या किया, फैसला लिया, डिसीजन लिया और मुझे पैसे दे दिए। लेकिन क्या ये डिसीजन इफेक्टिव है? बिल्कुल नहीं है, क्योंकि अगर आपके पास फाइनेंशियल लिटरेसी होती तो आप फ़ौरन उसकी एक सिंपल कैलकुलेशन करते कि यार ये पाँच सौ रुपये अगर दस साल तक ये अपने पास रखेगा, इसको कहाँ कहाँ इन्वेस्ट करेगा, अगर रिस्क फ्री रेट पे भी जो है वो उसको इन्वेस्ट कर देगा दस साल के लिए, इन्फ्लेशन का भी उसमें इम्पैक्ट डाल देगा, तो भी वो इससे ज़्यादा पैसे कमा लेगा अच्छे खासे, और मुझे सिर्फ पचास रुपये ज़्यादा दे रहा है। तो अगर आपके पास इतनी अकल होती, फाइनेंशियल लिटरेसी होती, तो आप क्या करते, उस कैलकुलेशन के बाद उसको बोलते कि नहीं, मैं तुम्हारी ये बात नहीं मानूंगा, अगर तुम्हें चाहिए ये पाँच सौ तो मुझे हज़ार रुपये मिसाल के तौर पे वापस करने पड़ेंगे। तो अब जो आपका डिसीजन होता वो एक इफ़ेक्टिव डिसीजन होता। तो इतनी नॉलेज का होना finance के हवाले से, मिसाल के तौर पे आपको पता है हमारे मुल्क में बहुत बड़ी तादाद ऐसी है जिसको इन चीज़ों का पता ही नहीं है। मेरा एक दोस्त था, उसने हाउसिंग finance जिसको आप बोलते हैं, वो उसने लिया और वो 20 साल तक जब पैसे भरता रहा तो उसका अंदाज़ा हुआ कि उसने 25 लाख के अगेंस्ट में तकरीबन करोड़ रुपए वापस किया।
क्योंकि उसको उसकी नॉलेज ही नहीं थी। बस उसको ये हुआ कि मुझे पैसे मिल रहे हैं, उसने ले लिया और वो भरता चला गया। इसी तरह बेशुमार लोग जो है वो इस चीज़ों में बेवकूफ़ बन जाते हैं, वो बहुत नुकसान उठाते हैं, ख़ासतौर पे इंटरेस्ट के मामलात में। तो आपको अपनी personal finances की सिचुएशन को, personal finance management के लिए आपके पास बेसिक नॉलेज लाजमी होनी चाहिए। Financial Literacy आपके पास होनी चाहिए, जो रोज़मर्रा के मामलात हैं। आप मिसाल के तौर पे बहुत छोटी छोटी बातें करते हैं, चले, ताकि हम तो personal finance में भी इसको हमने शामिल करना है ना। आप गए किसी ग्रॉसरी की दुकान पे, आपने वहाँ से जाके कोई ब्रेड ख़रीद ली, वो आपने ख़रीद ली जो है वो पचास रुपए की, लेकिन उसकी असल कीमत चालीस रुपए थी, लेकिन आपको उसका पता ही नहीं था, तो आपको दस रुपए का नुकसान हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि आपको मार्केट की भी नॉलेज होनी चाहिए, जो finance के हवाले से, रोज़मर्रा के एक्सपेंसेस के हवाले से, जो लाजमी टैक्स के रेट्स हैं वो थोड़े बहुत पता होने चाहिए आपको। इंडिविजुअल की बात कर रहा हूँ ना, तो आपके इसका बड़ा आसान समझे, जो आपके डिसीजन है ना वो इफेक्टिव होने चाहिए। जितने भी finance से रिलेटेड आपके डिसीजन है ना वो इफेक्टिव होंगे अगर आपके पास financial Literacy होगी। और अगर financial Literacy नहीं होगी तो जितने भी आपके फाइनेंशियल डिसीजंस है ना उसमें आप मार खा जाएंगे, उसमें जो है ना वो फिर आपको कोई भी बेवकूफ़ बना देगा। मिसाल के तौर पे अगर आपने कोई स्टॉक में भी पैसा लगाया, अगर आपके पास financial Literacy है तो आप उससे पैसा कमा सकते हैं, लेकिन अगर आपने सिर्फ दूसरों की कही हुई बातों के ऊपर आकर जो है कहीं पैसा लगा दिया तो उसमें ज़्यादा चांस यही होता है कि आपके वो पैसे खो जाएंगे, मतलब आप गंवा देंगे उसमें। तो financial Literacy आपके तमाम फाइनेंशियल डिसीजंस में आपकी मदद करती है। तो एक इंसान के पास बेसिक financial Literacy लाजमी होनी चाहिए। तो इसके लिए आपने जो है वो अपने आप को तैयार करना है ताकि आप अपने पर्सनल जो finances हैं उसको मैनेज कर सकें। अब इसमें जो आगे मैं बात करूंगा वो है फाइनेंशियल इंटेलिजेंस की। देखिए, फाइनेंशियल इंटेलिजेंस एक बहुत वास्ट सब्जेक्ट है। इसके ऊपर मैंने बजाते खुद हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से मैंने इसके ऊपर सर्टिफिकेशन की है, और इसीलिए, और उसके अलावा मेरा बहुत तजुर्बा है उसमें, तो मैं अब पूरी जो है वो अपनी जान लगा दूंगा और जो है वो उसके ऊपर पूरा एक कॉम्प्रिहेंसिव course इंशाल्लाह तैयार करेंगे फाइनेंशियल इंटेलिजेंस के ऊपर, और वो आपके साथ शेयर करेंगे। Financial इंटेलिजेंस जो है वो ज़्यादातर जो है वो बिजनेस इंटेलिजेंस से रिलेट करता है, वो कंपनीज़ के लिए होता है। ख़ास तौर पे देखें, जो हमारी कंपनीज़ में एम्प्लॉयज़ होते हैं ना, जो कि finance डिपार्टमेंट में नहीं होते।
यानी कि बेशुमार मैनेजर्स हैं, सप्लाई चेन का मैनेजर है, एचआर का मैनेजर है, और आपके जो है वो और बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं, सबके मैनेजर्स होते हैं, लेकिन उनको finance की नॉलेज नहीं होती इतनी। अब क्या वो दोबारा चले जाएं अपनी फील्ड में और शुरू से अकाउंटिंग के और ऑडिटिंग के और सारे प्रिंसिपल्स पढ़ना शुरू कर दें? नहीं। फाइनेंशियल इंटेलिजेंस एक ऐसी चीज़ होती है कि जो एक नॉन finance मैनेजर अगर उसको ज़बरदस्त तरीके से सीख जाए तो वो कोई भी मीटिंग हो, कोई भी प्रेजेंटेशन हो, वो वहाँ पर उस लेवल पर जाकर डिस्कशन कर सकता है कि वो कभी भी finance डिपार्टमेंट के हाथों बेवकूफ़ नहीं बनेगा। उसको अपने डिपार्टमेंट के लिए जो भी उसको समझ लें कि बजट चाहिए होगा, वो उसके लिए भरपूर फाइट कर कर सकेगा। तो इस फाइनेंशियल इंटेलिजेंस के ऊपर पूरा एक भरपूर course भी आपके साथ इंशाअल्लाह जल्द बनाकर उसको शेयर करेंगे। यहाँ मैं कुछ बेसिक चीज़ें भी आपको बता दूँ। देखिए, जो बिज़नेस वर्ल्ड होता है ना, ख़ास तौर पे उसमें जो है ना फाइनेंशियल इंटेलिजेंस को इस्तेमाल किया जाता है। और ख़ास तौर पे जैसे बाहर के ममालिक में मैंने बहुत देखा है कि आप देखेंगे कोई एक ऐसा बंदा जो एक कंपनी का सीईओ होता है, जो कि जिसकी finance के पास कोई डिग्री नहीं होती उसके पास, लेकिन वो सीएफओ को भी कंट्रोल कर रहा होता है। क्यों? क्योंकि उसके पास फाइनेंशियल इंटेलिजेंस होती है। तो फाइनेंशियल इंटेलिजेंस बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो इंसान की ज़िंदगी में हो तो वो कॉर्पोरेट लेवल पे, क्योंकि हमारे course personal finance से रिलेटेड है तो उससे रिलेटेड मैं सारी चीज़ें आपको डिटेल में बता रहा हूँ। और ये कॉर्पोरेट लेवल की बात है फाइनेंशियल इंटेलिजेंस, तो यहाँ मैंने इसको ज़रूरी समझा कि आपसे उसका जिक्र कर दूँ। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में चल के डिटेल में देखेंगे कि फाइनेंशियल कॉन्फिडेंस क्या होता है, क्योंकि वो इंडिविजुअल से रिलेटेड होता है।